प्रखर और ओजस एक ही बिल्डिंग में रहते थे और एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे। दोनों अच्छे दोस्त भी थे। उनका स्कूल घर से कुछ दूरी पर था और इसलिए वो दोनों एक ही ऑटो से स्कूल आया जाया करते थे। उनकी परीक्षाएँ चल रही थीं, इसी वजह से ओजस रोज सुबह उठकर पढ़ा करता था। उस दिन गणित का पेपर था और जब उसे ये महसूस होने लगा कि उसकी पढ़ाई पूरी हो गई है तो वो न्यूज़पेपर उठाकर पढ़ने लगा। दूसरा पन्ना खोलते ही ओजस की नज़र एक खबर पर गई जिससे वो हड़बड़ा गया। शहर के सभी ऑटो वालों और रिक्शा वालों ने हड़ताल कर दी थी। वो ये सोचकर परेशान था कि वो स्कूल कैसे जाएगा। उस दिन उसके पापा भी ऑफिस के काम से टूर पर बाहर गांव गए हुए थे। उसने अपनी समस्या मम्मी को बताई। मम्मी ने प्रखर की मम्मी को फ़ोन किया, पर प्रखर के पापा भी उसकी दादी के यहाँ गए हुए थे। प्रखर और ओजस ने तुरंत निर्णय लिया कि वो दोनों पैदल ही स्कूल चले जाएंगे। आखिर स्कूल बहुत दूर भी नहीं था। प्रखर तब तक स्कूल के लिए तैयार नहीं हुआ था। उसने जल्दी से कपड़े पहने और हाथ में केला लेकर चल दिया। ओजस को उसके हाथ में केला देखकर बहुत हंसी आई। प्रखर केला खाता जा रहा था और रास्ते में केले के छिलके फेंकता जा रहा था। ओजस को यह देखकर अच्छा नहीं लग रहा था। उसने प्रखर से एक दो बार कहा भी, प्रखर, इस तरह से केले के छिलके रास्ते पर फेंकना अच्छा नहीं होता, कोई उस पर गिर जाएगा, उसे वहां कूड़ेदान में डाल देते हैं। पर प्रखर ने उसकी बात का मजाक उड़ाते हुए कहा, क्या हमने पूरे शहर की सफाई का ठेका ले रखा है? वो देखो, सारी रोड पर कचरा पड़ा है, क्या मैं सबका कचरा साफ करूंगा? ओजस ने धीरे से कहा, प्रखर, बाकी गंदगी का फिलहाल हम कुछ नहीं कर सकते, पर हम गंदगी न फैलाएं ये तो कर ही सकते हैं, है ना? पर प्रखर ने उसकी बात हंसी हंसी में टाल दी। एक बार तो ओजस का मन किया कि वो खुद उठकर उस केले के छिलके को कूड़ेदान में फेंक दे, पर फिर उसे लगा कि इससे प्रखर नाराज हो जाएगा और वो चुप ही रहा। उनकी दोस्ती टूटे वो ये कतई नहीं चाहता। अभी वो थोड़ा आगे बढ़े ही थे कि उनके सामने से एक नहीं बल्कि दो दो काली बिल्लियां इतराती हुई निकली। वो जिस तरह से खेलती हुई जा रही थी उससे ओजस को हंसी आ गई। पर प्रखर लगभग चिल्लाता हुआ बोला, तुम हंस रहे हो? अरे हम गणित का पेपर देने जा रहे हैं और ये बिल्लियां, अब तो हमारा पेपर जरूर खराब होगा, ये बहुत बुरा APSHAKUN है। ओजस ने आश्चर्य से उसे देखते हुए कहा, प्रखर, मुझे ये पता है कि मैंने गणित के पेपर के लिए शुरू से अच्छे से मेहनत की है और मुझे पूरा भरोसा है कि मेरा पेपर अच्छा जाएगा। ओजस को यह देखकर आश्चर्य हुआ कि प्रखर का ध्यान उसकी बातों की तरफ था ही नहीं। वो उन बिल्लियों से काफी परेशान हो चुका था। उसने ओजस से कहा, सुनो, अब इस रास्ते से जाना ठीक नहीं है, मैं तुमको बार बार समझा रहा हूँ कि बिल्ली का इस तरह रास्ता काटना APSHAKUN होता है। चलो हम दूसरे रास्ते से चलते हैं। ओजस ने कहा, प्रखर, तुमको पता है ना कि दूसरे रास्ते से जाने का मतलब क्या है? ऑटो न आने की वजह से हम पहले से ही लेट हो चुके हैं और दूसरे रास्ते से जाने के लिए हमें वापस घर तक जाना होगा। उसके बाद वो रास्ता भी काफ़ी लंबा है। इन चक्करों में हम स्कूल के लिए लेट हो जाएंगे। ना बाबा, मैं तो इसी रास्ते से जाऊंगा। प्रखर ने थोड़ा सा चिढ़ते हुए कहा, तुमको जो करना है करो, अगर पेपर खराब हो जाए तो मुझे मत कहना। मैं तुमको सावधान कर ही चुका हूँ कि अगर बिल्ली रास्ता काटे तो अशुभ होता है। मैं तो उसे लम, मैं तो उस लंबे रास्ते से ही जाऊंगा, आगे तुम्हारी मर्जी। जब दोनों को ये समझ गया कि दोनों एक दूसरे की बात नहीं समझ पा रहे हैं तो दोनों अलग-अलग हो गए। ओजस उसी रास्ते से स्कूल के लिए चल दिया और प्रखर लगभग दौड़ते हुए घर की ओर। उसे वापस दूसरे रास्ते से होते हुए स्कूल जो जाना था। ओजस तो समय रहते स्कूल पहुंच गया और आराम से पेपर देने बैठ गया। पेपर देखकर वो बहुत खुश था। उसे लगभग सब कुछ आता था। बस वो ये देखकर परेशान था कि काफ़ी देर तक प्रखर स्कूल नहीं पहुंचा है। उसकी टीचर ने पूछा भी, प्रखर कहाँ रह गया? उसने मात्र ये कह दिया, मैडम वो दूसरे रास्ते से आ रहा है। उधर प्रखर को स्कूल पहुंचने की जल्दी थी और वो लगभग दौड़ते हुए घर की ओर जा रहा था। मनी मन वो सोच रहा था कि ओजस कितना मूर्ख है। तभी उसका पैर उसी केले के छिलके पर फिसल गया जो उसने कुछ समय पहले फेंका था। वो जोरों से गिरा। आसपास के लोगों ने उसे उठाया। उसे चोट कुछ ज्यादा लग गई थी। उसे अब चलने में दिक्कत हो रही थी। वो लगभग लंगड़ाते हुए दूसरे रास्ते से धीरे धीरे स्कूल की ओर बढ़ने लगा। जब वो स्कूल पहुंचा तो लगभग आधा घंटा गुजर चुका था। मैडम उसे लेट आया देखकर बहुत गुस्सा थी। उन्होंने पहले तो उसे पेपर देने से इनकार कर दिया, पर ओजस ने उसे लंगड़ाते हुए देख लिया था। उसने मैडम से कहा, मैडम लगता है प्रखर को चोट लग गई है, शायद इसलिए वो लेट हो गया है। तभी मैडम को भी ऑटो और रिक्शे वालों की हड़ताल के बारे में याद आया और उन्होंने उसे पेपर देने की आज्ञा दे दी। चूंकि उसके पास समय कम था, इसलिए प्रखर जल्दी जल्दी पेपर लिखने का प्रयत्न करने लगा। जल्दबाजी में उसका पेपर बहुत अच्छा तो नहीं हुआ, उसे पता था कि मात्र वो पास ही हो पाएगा। पेपर खत्म होने के बाद वो ओजस के पास पहुंचा और बोला, मुझे आज समझ में आया कि बिल्ली का रास्ता काटना APSHAKUN की निशानी है जैसी बातों पर विश्वास करने से कोई फायदा नहीं होता है। काश मैंने तुम्हारी बातें मानी होती और सबसे पहले तो केले के छिलके कूड़ेदान में डाल देता और बिल्ली रास्ता काट गई है इस बात से विचलित होकर रास्ता न बदला होता तो मेरा भी पेपर शायद तुम्हारी तरह अच्छा जाता। आगे से मैं भी इन बातों का ध्यान रखूंगा। ओजस ने मुस्कुराते हुए उसे गले लगा लिया। आखिर वो उसका इतना अच्छा दोस्त जो था।